गुड मॉर्निंग क्लास नाइन के सभी स्टूडेंट। जैसा कि हम लोग दो bailo ki katha Munshi premchand द्वारा रचित यह कहानी पढ़ रहे हैं। दो bailo ki katha। दो bailo ki katha में तीसरा पार्ट हम लोग पढ़ चुके हैं। आज चौथा पार्ट पढ़ेंगे। चौथे पार्ट में हम आपको ये बताएंगे, उसके आगे की कहानी हम लोग पढ़ेंगे। जैसा कि पिछली कहानी में हम लोगों ने पढ़ा कि जो झूरी के दो बैल थे, हीरा और मोती, और झूरी के साले के यहाँ जाते हैं तो फिर दोबारा बैल उस झूरी के साले के यहाँ जब जाते हैं तो वहाँ पे फिर उनको जो है सूखा भूसा चारा दिया जाता है और उनसे जो है काम लिया जाता है। हाँ, हल को जोतते हैं, उनसे मेहनत लिया जाता है और सूखा भूसा चारा दिया जाता है। तो यह सब दुख दर्द देख कर के उसी की एक लड़की है जो उसकी माँ नहीं है, वह सौतेली माँ है। उस सौतेली माँ उसको बहुत मारती पीटती है, लेकिन वह बैलों के प्रति उसको दया आ गई और वह जो है दो रोटी ले आकर के बैलों को खिला देती है। उसके आगे की कहानी हम लोग अगले पार्ट में पढ़ने चल रहे हैं। जैसा कि देख रहे हैं, आप लोगों को दिखाई दे रहा होगा यहाँ पे। तो हम लोग अब यहाँ से पढ़ेंगे। जैसा कि देख रहे हैं, दोनों बैल दिन भर जोते जाते, डंडे खाते, अड़ते, शाम को थान पर बांध दिए जाते और रात को वही बालिका उन्हें दो रोटियां खिला जाती। प्रेम के इस प्रसाद की यह बरकत थी कि दो दो गाल सूखा भूसा खाकर भी दोनों दुर्बल न होते, मगर दोनों की आंखों में रोम रोम में विद्रोह भरा हुआ था। एक दिन मो-, मोती ने मूक भाषा में कहा, अब तो नहीं रहा जाता हीरा, क्या करना चाहते हो? मोती कह रहा है कि अब तो नहीं रहा जाता, तो हीरा कह रहा है क्या करना चाहते हो? एक आध को सींग से उठाकर फेंक दूंगा। मोती कह रहा है कि मैं एक आध को जो है मैं सींग उठाकर के जो है सींगों से उठाकर फेंक दूंगा। लेकिन जानते हो, हीरा कह रहा है, लेकिन जानते हो वह प्यारी लड़की जो हमें रोटियां खिलाती है उसी की लड़की है जो इस घर, घर का मालिक है, यह बेचारी अनाथ हो जाएगी। तो मोती कह रहा है तो मालकिन को न फेंक दूं, वही तो उस लड़की को मारती है। फिर हीरा कह रहा है लेकिन औरत जात पर सींग चलाना मना है, यह भूल जाते हो। देखिए यहाँ पे हीरा कितनी ऊंची बात कह रहा है कि कह रहा है कि हीरा जो बैल है वो कह रहा है कि लेकिन औरत जात पर सींग चलाना मना है, यह भूल जाते हो। अब देखिए बैलों को भी यह ध्यान है कि स्त्रियों पे दया करना चाहिए, उस उन्हें किसी प्रकार का उत्पीड़न नहीं करना चाहिए। तो आज के परिवेश में जो, अ, पुरुषों द्वारा स्त्रियों पे अत्याचार हुए हैं, उन अत्याचारों को देख कर के Munshi premchand ने यहाँ पे विरो-, व्यंग किया है बैलों के माध्यम से। बैल भी इतना जानते हैं, इतने समझदार होते हैं कि औरत जात पे सींग चलाना मना है। हाँ, यह भूल जाते हो, हीरा समझा रहा है।
लेकिन क्या हो रहा है आगे? तुम तो किसी तरह निकलने ही नहीं देते, बताओ तुड़ा कर भाग चलें। अब मोती कह रहा है कि तुम तो जो है किसी तरह मानते ही नहीं, तुम तो निकलने ही नहीं देते, बताओ तुड़ा के मैं भाग चलूं, हम लोग भाग चले। हाँ यह मैं स्वीकार करता हूँ, लेकिन इतनी मोटी रस्सी टूटेगी कैसी? अब दोनों लोग विचार कर रहे हैं, दोनों बैल विचार कर रहे हैं कि हाँ मैं यह बात स्वीकार करता हूँ, चलो तुड़ा के भाग चलते हैं, लेकिन इतनी मोटी रस्सी टूटेगी कैसे? इसका वो एक उपाय है, पहले रस्सी को थोड़ा सा चबा लो। अब मोती बता रहा है, समझा रहा है कि इसका मात्र एक उपाय है, पहले जो यह मोटी रस्सी है इसको थोड़ा सा चबा लो, और चबा लेने के बाद क्या होगा, फिर एक झटके में टूट जाएगी। तो मोती बता रहा है कि फिर एक झटके में यह टूट जाएगी। रात को जब बालिका रोटी खिलाकर चली गई तो दोनों रस्सियाँ चबाने लगे। जब चबाने लगे तब क्या हुआ, मोटी मोटी रस्सी मुंह में न आती, बेचारे बार बार जोर लगा कर रह जाते। सहसा घर का द्वार खुला और वही लड़की निकली। अब रात में सब सो रहे हैं, उस समय जो है वे दोनों बैल मोटी रस्सियों को चबा रहे हैं और रस्सी मुंह में नहीं आ रही है, इसलिए बार बार जो है चबा रहे हैं। इतने में अचानक क्या हुआ कि वही बालिका जो रोटी खिलाती थी बैलों को, वही बालिका जब निकली रात में तो क्या हुआ कि लड़की निकली, दोनों सिर झुकाकर उसका हाथ चाटने लगे। अब दोनों बैल क्या हुआ कि सिर ही झुका करके उसका हाथ चाटने लगे। दोनों की पूंछें खड़ी हो गई। उसने उनके माथे सहलाया और बोली, खोल देती हूँ, चुपके से भाग जाओ। अब वह लड़की बालिका बोली कि जब दोनों माँ जो है हाथ चाटने लगे बैल, तो वह लड़की कहती है, उसके पीठ को सहलाने लगी लड़की और कहती है कि ठीक है मैं खोल देती हूँ और चुपके से भाग जाओ, नहीं तो यहाँ लोग मार डालेंगे। आज घर में सलाह हो रही है कि इनको नाकों में, इनकी नाकों में नाथ डाल दी जाए। वो बालिका बता रही है कि आज घर पे चर्चा हो रही थी कि इनके नाकों में नाथ डाल दिए जाएं। हाँ, उसने गराव खोल दिया पर दोनों चुपचाप खड़े रहे। मोती ने अपनी भाषा में पूछा, अब चलते हो क्यों नहीं, अब चलते क्यों नहीं? मोती जो है हीरा से कह रहा है कि अब चलते क्यों नहीं, अब तो खुल गया। हीरा ने कहा, हीरा ने कहा चले तो, लेकिन कल इस अनाथ पर आफत आएगी, सब इसी पर संदेह करेंगे। हीरा बता रहा है कि ठीक है हम लोग तो चल रहे हैं, लेकिन इस बालिका के ऊपर जो है कल जो है संदेह होगी और इसी पे आफत आएगी बेचारी पे।
सहसा बालिका चिल्लाई, दोनों फुफावले बैल भागे जा रहे हैं। ओ दादा ओ दादा, दोनों बैल भागे जा रहे हैं, जल्दी दौड़ो। अब जैसे ही बैल भागे और वैसे ही जो है वह बालिका चिल्लाने लगी। वह भी जो है चालाकी से बोल पड़ी कि ओ दादा ओ दादा, वो दोनों बैल तुड़ा के भागे जा रहे हैं। अब आगे की कहानी अगले पैराग्राफ में है, पढ़ें। तब आगे क्या हुआ? गया हड़बड़ा कर भीतर से निकला और बैलों को पकड़ने चला। वे दोनों भागे, गया ने पीछे पीछा किया। वे दोनों बैल भाग रहे थे और गया ने पीछा किया और भी तेज हुए। गया ने शोर मचाया। फिर गांव के कुछ आदमियों को भी साथ लेने के लिए लौटा। दोनों मित्रों को भागने का मौका मिल गया। सीधे दौड़ते चले गए। यहाँ तक कि मार्ग का ज्ञान न रहा। जिस परिचित मार्ग से आए थे उसका यहाँ पता न था। नए नए गांव मिलने लगे। तब दोनों एक खेत के किनारे खड़े होकर सोचने लगे, अब क्या करना चाहिए। जैसे ही वहाँ से बैल भागे तो जिस रास्ते से वे दोनों बैल आए थे वह रास्ता उन्हें नहीं मिला। वो मार्ग से अपने भटक गए थे और उनको जो है नया नया गांव मिलने लगा, नया नया रास्ता मिलने लगा। तो सो लोग सोचने लगे और उसके बाद खड़े होकर के हीरा कह कह रहा है कि अब क्या करना चाहिए। हीरा ने कहा कि मालूम होता है राह भूल गए। हीरा कह रहा है कि लगता है रास्ता हम लोग मार्ग भूल गए हैं। तुम भी बेतहाशा भागे, वही भी उसे मार गिराना था। अब मोती कह रहा है कि तुम भी तो जो है दौड़ तेज़ी से भाग चले, वही उसको मार गिराना था। जब वो पीछा कर रहा था उसी को मार डालते हम लोग। उसे मार गिराते तो दुनिया क्या कहती। वह अपना धर्म छोड़ दे, लेकिन हम अपना धर्म क्यों छोड़ते। हीरा समझा रहा है कि नहीं मोती, अगर उसको मार डालते तो दुनिया क्या कहती। वो अपना धर्म छोड़ सकता है, लेकिन हम लोग अपना धर्म नहीं छोड़ सकते। हीरा ने मोती को समझाया। उसके बाद क्या हुआ? <clears throat> दोनों भूख से व्याकुल हो रहे थे। खेत में मटर खड़ी थी, चरने लगे। रह रह कर आहट ले लेते, कोई आता आता तो नहीं है। और दोनों वहीं बगल के जो है रास्ते में एक मटर की खेत थी और दोनों जो है चरने लगे। और रह रह कर के जो है आहट भी ले लेते तो कोई आ तो नहीं रहा है। जब पेट भर गया तो दोनों ने आज़ादी का अनुभव किया तो मस्त होकर उछलने कूदने लगे। पहले दोनों ने डकार ली, फिर सींग मिलाए और एक दूसरे को ठेलने लगे। मोती ने हीरा को नई कदम पीछे हटा दिया। मोती ने हीरा को कई कदम पीछे हटा दिया क्योंकि वो लोग अच्छे से खा पी के अपनी सारी भूख को मिटा चुके थे। तो मोती ने हीरा को कई कदम पीछे हटा दिया, यहाँ तक कि वह खाई में गिर गया। तब उसे भी क्रोध आया, संभल कर उठा और फिर मोती से मिल गया।
मोती ने देखा कि खेल में झगड़ा हु, हुआ चाहता है तो किनारे हट गया। और जैसे ही हीरा मोती झगड़ा करने लगे तो हीरा समझ गया कि लगता है इस खेल खेल में हम लोगों से झगड़ा हो जाएगा तो वो पीछे हट गया। अब तीसरा नंबर पे तो पढ़ेंगे यहाँ पे आगे से देखिए। अरे यह क्या, कोई सांड दौड़ता चला आ रहा है? हाँ सांड ही है। वह सामने पहुँचा, दोनों मित्र बंगले झाँक रहे हैं, बगले झाँक रहे हैं। सांड पूरा हाथी है, उससे भिड़ भिड़ जाना भिड़ जान से हाथ धोना है, लेकिन न भिड़ने पर भी जान नहीं बचती, नज़र नहीं आती। इसी की तरफ़ आ, आ भी रहा है, कितनी भयंकर सूरत है। मोती ने मूक भाषा में कहा, बुरे फंसे, जान बचेगी तो कोई उपाय सोचो। हीरा ने चिंतित स्वर में कहा, अपने घमंड में भूला हुआ है, आरज़ू विनती न सुनेगा, भाग क्यों न चले। अब देखिए उधर से अभी मटर चर रहे थे तो दोनों जो है आपस में झगड़ा कर लिए और उसके बाद जो है फिर साथ में मिल गए, हीरा पीछे हट गया। तो उस इतने में क्या हुआ कि मोती ने देखा कि वो कह रहा है कि अरे क्या ये तो कोई बहुत भयंकर सांड आ रहा है। तो मोती कह रहा है कि चलो यहाँ से भाग चलें और इतना भयंकर है कि हम लोगों की जान नहीं बचने वाली है और हम लोग तो बिना जो है यहाँ पे आकर फंस गए हैं। तो हीरा समझा रहा है कि जो है अब तो फंस ही गए हैं और कोई उपाय सोचो। हीरा चिंतित स्वर में कहा कि अपने घमंड में भूला हुआ है, आरज़ू विनती नहीं सुनेगा। और लगता है यह सांड जो है अपने घमंड में भूला हुआ है, हम लोगों की विनती उनती नहीं सुनेगा, हम लोगों को मार ही डालेगा, भाग क्यों न चले। तो हीरा समझा रहा है कि यहाँ पे हम लोग चलो भाग चलते हैं। अब उसके बाद आगे कहानी क्या होती है, तीसरे पैराग्राफ में देखें अगले वाले। तो भागना कायरता है तो फिर यही मरो, मैं तो नौ नौ दो ग्यारह होता है। तो हीरा समझा रहा है कि नहीं मोती भागना कायरता है, तो मोती कह रहा है तो फिर यही मरो, मैं तो दो नौ दो ग्यारह होता हूँ। और और जो दौड़ाए तो अब कह रहा है कि अगर जब दौड़ा लिया तो सांड तो हम लोग क्या करेंगे, तो फिर कोई उपाय सोचो जल्द। उपाय यही है कि उन उस पर दोनों जन एक साथ चोट करें, मैं आगे से रगेदता हूँ, तुम पीछे से रगे दो, दोहरी मार पड़ेगी तो भाग खड़ा होगा। अब उसको जो है समझाया गया, हीरा ने समझाया बताया कि एक काम करो, हम दोनों उस पे जो है वार करेंगे, अगर हम लोगों की तरफ वो सांड आएगा तो हम दोनों उसको उसकी तरफ वार करेंगे और मैं आगे से रगेदता हूँ, तुम पीछे से, दोहरी मार पड़ेगी तो भाग जाएगा। और मेरी ओर झपटे तो तुम बगल में उसकी पेट में सेंग सींग घुसेड़ देना, जान जोखिम है पर दूसरा उपाय नहीं है। दोनों मित्र जन हथेलियों पर लेकर लपके। सांड को भी संगठित शत्रुओं से लड़ने का तजर्बा न था।
वह तो एक शत्रु से मल्ल युद्ध करने का आदी था। जो ही हीरा पर झपटा, मोती ने पीछे से दौड़ाया। सांड उसकी तरफ़ मुड़ा तो हीरा ने रगेदा। सांड चाहता था कि एक एक करके दोनों को गिरा लें, पर यह दोनों भी उस्ताद थे। दोनों वह अवसर न देते थे। एक बार सांड झल्लाकर हीरा का अंत करने के लिए चला, लेकिन मोती ने बगल आकर पेट में सींग भोंक दी, भोंक दिया। सांड क्रोध में आकर पीछे फिरा तो हीरा ने दूसरे पहलू में सिर, सींग चुभा दिया। आखिर बेचारा जख्मी होकर भागा। दोनों मित्र ने दूर तक उसका पीछा किया, यहाँ तक कि सांड बेदम होकर गिर पड़ा। तब दोनों ने उसे छोड़ दिया। इस तरह से करते करते जो है उस सांड को दोनों बैल मार गिरा दिए। और जब मार गिराए तब क्या हुआ? <clears throat> दोनों मित्र विजय के नशे में झूमते चले जाते थे। मोती ने अपनी सांकेतिक भाषा में कहा, मेरा जी तो चाहता है कि बच्चों को ही मार, मेरा जी चाहता है कि बच्चा को ही मार ही दूँ, डालूं। मोती कह रहा है कि मेरा तो मेरा जी तो चाहता है कि बच्चा को ही मार डालूं। हीरा ने तिरस्कार किया, गिरे हुए बैरी पर सींग चलाना चाहिए, यह सब तो ढोंग है। भाई आगे से दिखा, यह सब ढोंग है, बैरी को ऐसा मारना चाहिए कि फिर फिर न उठे। वो कह रहा है कि यह सब तो ढोंग है और बैरी जो शत्रु है, हमारा दुश्मन है, उसको ऐसा मानना चाहिए कि वो फिर न उठे। अब घर कैसे पहुंचेंगे वह सोचो। अब मोती बता रहा है कि ये बताओ, अच्छा छोड़ो जाने दो, अब घर कैसे पहुंचा जाए ये पहले सोचो। अब उसके बाद बताया रहा है, पहले कुछ खा ले तब तो सोचे। सामने मटर का खेत था, सामने मटर का खेत था ही। मोती उसमें घुस गया। हीरा मना मना करता रहा, पर उसने एक न सुनी। अभी दो ही दो ही चार ग्रास खाए थे कि दो आदमी लाठियाँ लिए दौड़ पड़े। दोनों मित्रों ने घेर लिया। हीरा तो मेड़ पर था, निकल गया। मोती सींचे हुए, अगली कहानी आगे हम पढ़ेंगे। मोती सींचे हुए जो है खेत में था, उसके खुर कीचड़ में धंसने लगे, न भाग सका, पकड़ लिया। हीरा ने देखा कि संगी संकट में है तो लौट पड़ा। फंसेंगे तो दोनों फंसेंगे। रखवालों ने उसे भी जो है पकड़ लिया। प्रातःकाल दोनों मित्र काजी हाउस में बंद कर दिए गए। अब आगे की कहानी हम कल आपको पढ़ाएँगे अगले पैराग्राफ में। जैसा कि यहाँ पे बताया गया कि जैसे ही मोती नहीं माना, मोती जो है फिर से मटर चरने लगा और हीरा उसको जो है समझा रहा था कि नहीं मोती मत जाओ, अब चलो हम लोग घर का रास्ता ढूंढते हैं, घर चले। तो मोती नहीं माना, वो चरने लगा। इतने में आ, दो आदमी जो है लाठियाँ ले लेकर आए और जैसे ही दो आदमी लाठी लेकर आए, हीरा जो है वहाँ से भाग निकला, लेकिन मोती बेचारा जब फंस गया।
मोती जब फंस गया तो हीरा भी जो है, अब वो ही मोती को बचाने के लिए हीरा भी नहीं भाग पाया, वो अभी मोती के पास आ गया तो दोनों पकड़े गए। अगले दिन क्या होता है कि उन दोनों को जो है एक काजी हाउस में बंद कर दिया गया, एक कैद खाने में बंद कर दिया जाता है। अगली कहानी हम लोग अगले दिन पढ़ेंगे, नेक्स्ट दिन पढ़ेंगे। तो जैसा कि ये हमारा दो bailo ki katha का चौथा पार्ट होगा। कुल मिला जुला के इसमें पाँच छः पार्ट होंगे। कहानी क्योंकि लंबी है, इसलिए आप लोग तनिक भी न घबराइए, आराम से पढ़ते रहिए, एक बार अपने से पढ़िए। अब ये कहानी पूरी हो जाएगी तब हम आप सभी को प्रश्न अभ्यास करवाएंगे। तब तक के लिए ओके, thanks.